Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको simple suit की कटिंग बताऊंगी बिगनर्स के लिए। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दो मीटर कॉटन का कपड़ा लिया है और ये कपड़े की लंबाई है यानी कि दो मीटर, और ये अर्ज है कपड़े का 44 इंच का। और इसको मैंने देखिए लंबाई में बिल्कुल सेंटर से फोल्ड करके रखा है। यहाँ से ओपन साइड है, यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है। तो देखिए पहले एक बार लंबाई में हमें इसको फोल्ड कर देना है और उसके बाद अर्ज में भी एक बार हमें इसको फोल्ड करना है। जितना भी हमें कपड़ा चाहिए होगा उतना ही हम इसको फोल्ड करेंगे। और कपड़े को किस मेजरमेंट के हिसाब से कितना हमें फोल्ड करना है इसकी ऑलरेडी मैं डिटेल में एक वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आपको देखनी है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अभी यहाँ पे देखिए कपड़ा जो है हमारा चार पार्ट्स में रखा हुआ है फ्रंट और बैक की कटिंग के लिए। अब यहाँ ऊपर से जो ओपन वाली साइड है ना, यहाँ से हम मार्किंग करना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले ऊपर पे आधा इंच का हमें सिलाई मार्जिन ले लेना है और इसको सीधी लाइन से ज्वाइन कर देना है। तो ये सीधा कर दिया। अब इस लाइन से नीचे को हमें कुर्ती की लंबाई के लिए निशान लगाना है। तो जितनी भी आपको कुर्ती की लंबाई चाहिए उससे डेढ़ इंच बढ़ा के लीजिए नीचे डबल फोल्ड करने के लिए। तो मेरे को 37.5 इंच की लंबाई चाहिए, उसमें डेढ़ इंच का मैं सिलाई मार्जिन ऐड कर रही हूँ, तो आया 39 इंच। तो 39 इंच का मैंने यहाँ पे कपड़ा लिया है। इसको भी सीधा कर देना है। यहाँ ऊपर पे मार्किंग के लिए थोड़ा नज़दीक से दिखा देती हूँ मैं आपको। तो देखिए यहाँ पे जो फोल्डेड वाली साइड है, यहाँ से हमें अंदर को शोल्डर्स के लिए निशान लगाना है, यानी कि तीरा के लिए। तो ये 36 साइज़ की कुर्ती है, तो इसका जो शोल्डर आता है वो सात इंच पे आता है। तो शोल्डर के लिए मैंने यहाँ पे सात इंच पे निशान लगाया। अब इस पॉइंट से नीचे की तरफ को हमें आर्म होल के लिए निशान लगाना है। तो ये बहुत ज़्यादा डीप नेक की कुर्ती नहीं है, इसलिए जितना शोल्डर लिया है उतना ही मैं इसमें आर्म होल भी ले रही हूँ। तो सात इंच पे आर्म होल के लिए निशान लगाया और इसको ऊपर सीधी लाइन से हमने ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पे हमें बस्ट साइज़ के लिए निशान लगाना है। तो बस्ट कैसे निकालनी है उसका फॉर्मूला मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए जितना भी बस्ट साइज़ है उसको आप चार से डिवाइड करें और आधा इंच की लूजिंग ऐड करें। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में बस्ट है थर्टी सिक्स इंच का, उसको हमने पहले चार से डिवाइड करना है। चार से इसलिए डिवाइड किया क्योंकि कपड़ा जो है वो हमारा चार फोल्ड में रखा हुआ है, यहाँ पे देखिए चार पार्ट्स में है, इसलिए चार से डिवाइड किया। तो ये आया नाइन इंच। अब इसमें हमें आधा इंच की लूजिंग ऐड कर देनी है, तो यहाँ पर हमारा आ गया नाइन पॉइंट फाइव इंच। तो इसलिए बस्ट के लिए मैं यहाँ पे नाइन पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाऊंगी। अब ये आर्म होल वाले पॉइंट को बस्ट वाले पे सीधी लाइन से हमने इस तरह से ज्वाइन कर देना है। इसके बाद अब हम कमर के लिए निशान लगाएंगे। तो कमर का जो निशान लगता है वो हमारे यहाँ शोल्डर से 14 से 15 इंच करीब नीचे पे लगता है। तो यहाँ पर इस तरह से इंच टेप को रखना है और मैं यहाँ पे 14 इंच पे एक निशान लगा रही हूँ। अब ये जो निशान हमने अभी लगाया, यहाँ पर अब हम इसकी कमर के लिए निशान लगाएंगे। तो सेम कमर का फॉर्मूला भी बस्ट की तरह ही रहेगा। पहले इसको मैं सीधा कर देती हूँ। अब देखिए जितनी भी आपकी कमर है उसका आपको चौथाई भाग करना है, यानी कि चार से डिवाइड करना है और आधा इंच की लूजिंग ऐड करनी है। जैसे कि मेरी जो कमर है वो है बत्तीस इंच की, उसको हमें चार से डिवाइड करना है पहले क्योंकि कपड़ा चार फोल्ड में है, तो आया आठ इंच। अब इसमें हमें आधा इंच की लूजिंग ऐड कर देनी है, तो आया एट पॉइंट फाइव इंच। इसलिए कमर के लिए जो हम निशान लगाएंगे वो एट पॉइंट फाइव इंच पे लगाएंगे।
तो ये कमर की लाइन हमने लगा ली। अब ये लाइन से नीचे की तरफ को लगभग सात इंच पे हमारा हिप राउंड के लिए निशान लगता है। सात इंच पे निशान लगाया। अब इसको मैं सीधा कर देती हूँ। तो हिप राउंड का फॉर्मूला है, देखिए जितना भी आपका हिप मेजरमेंट है उसको चार से डिवाइड करें और आधा इंच की लूजिंग ऐड करें। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में हिप राउंड है फोर्टी इंच का, उसको चार से डिवाइड किया तो आया हमारा दस इंच और फिर उसमें आधा इंच की हमने लूजिंग ऐड करनी है तो आया टेन पॉइंट फाइव इंच। तो यहाँ पे टेन पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े दस इंच पे मैं हिप राउंड के लिए निशान लगा रही हूँ। अब इन तीनों पॉइंट्स को हमें सीधी लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब इसके बाद इसके बॉटम घेर के लिए हमें निशान लगाना है। तो जितना हमने हिप राउंड के लिए निशान लगाया उतना ही हमें यहाँ नीचे बॉटम में भी लगा देना है, क्योंकि ये स्ट्रेट कुर्ती है। इस तरह से निशान लगा के दोनों पॉइंट्स को हमें यहाँ पे सीधी लाइन से ज्वाइन कर देना है। इसके बाद साइड में डेढ़ इंच का हमें सिलाई मार्जिन ले लेना है और इसको भी सीधी लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब इसके बाद हमें आर्म होल बनाना है। तो आर्म होल वाले को नज़दीक से मैं दिखा देती हूँ। तो देखिए ये जो आर्म होल वाली लाइन है, यहाँ जो कॉर्नर है, यहाँ से बाहर की तरफ को हमें एक इंच यानी कि वन इंच पे निशान लगाना है। और ये जो आर्म होल की लंबाई है इसका बिल्कुल हमें मिड पॉइंट लेना है, बीचों बीच पे एक निशान लगाएंगे और बस इन दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए हमें हल्का सा घुमाव देते हुए यहाँ पे बैक का आर्म होल कर्व बनाना है। तो ये हमारा बैक पार्ट का आर्म होल कर्व बन गया है। अब फ्रंट का आर्म होल कर्व बनाने के लिए ये जो कोना है यहाँ से अंदर की तरफ को हम पॉइंट सेवन फाइव इंच पे अंदर आएंगे। देखिए पॉइंट सेवन फाइव इंच पे निशान लगाया। यहाँ पे देखिए अगर आप स्मॉल साइज़ की कुर्ती बना रहे हैं तो ये निशान आप एक इंच पे वन इंच पे लगाएंगे और अगर आप लार्ज साइज़ की कुर्ती बना रहे हैं तो आधा इंच पे निशान लगाएंगे। अब इस पॉइंट को ऊपर शोल्डर वाले पे सीधी लाइन से हमें इसे ज्वाइन कर देना है। देखिए अब इस कोने से बाहर की तरफ को हमें वन इंच यानी कि एक इंच पे निशान लगाना है और यहाँ से हल्का सा घुमाव देते हुए हमें इसका फ्रंट का आर्म होल कर्व बना लेना है। तो देखिए पिंक वाली लाइन से हमारा फ्रंट आर्म होल कर्व है और ब्लू वाली लाइन जो बाहर को है ये बैक आर्म होल कर्व है। अब ये जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ से अंदर को हमें नेक विड्थ के लिए निशान लगाना है। तो नेक विड्थ का निशान मैं टू पॉइंट सेवन फाइव इंच पे लगा रही हूँ। यहाँ पर ध्यान दीजिए जितनी भी आपको गले की चौड़ाई चाहिए ना, रेडी चौड़ाई, उससे दो पॉइंट कम करके ही हम निशान लगाएंगे। जैसे मुझे यहाँ पर तीन इंच की चौड़ाई चाहिए तो दो पॉइंट कम करके यानी कि टू पॉइंट सेवन फाइव inch पे मैंने निशान लगाया, क्योंकि थोड़ा सा सिलाई मार्जिन के लिए भी हमें चाहिए। अब इस पॉइंट से नीचे को हमें गले की डेप्थ के लिए निशान लगाना है। तो सात इंच की मुझे गले की डीपनेस चाहिए तो सात इंच पे निशान लगाया। अब फ्रंट गले की चौड़ाई के लिए निशान लगाएंगे। तो देखिए नेक विड्थ जितनी ली है उससे आधा इंच बढ़ा के लेंगे। तो यहाँ पर मैं three point two five inch पे निशान लगा रही हूँ और इसको भी हमें यहाँ पे ऐसे सीधा कर देना है और ऊपर नेक विड्थ वाले पॉइंट पे भी सीधा मिला लेना है। अब हमें यहाँ पे फ्रंट नेक लाइन का राउंड शेप बना लेना है।
तो ये फ्रंट पार्ट की नेकलाइन बन गई है। अब बैक पार्ट की नेकलाइन बनानी है, तो उसके लिए जो गले की डेप्थ मैं ले रही हूँ वो ले रही हूँ पाँच इंच की, और इसको भी इस तरह से सीधा कर देना है और राउंड शेप की नेकलाइन बना लेनी है। तो ये हमारा फ्रंट का और बैक की नेकलाइन बन गई है। अब ये जो आर्म होल वाली लाइन है ना, ये आर्म होल वाली लाइन, इस पर हमें आधा इंच नीचे पे जाना है और इसको हमें यहाँ पे नेक विड्थ वाले पे सीधी लाइन से ज्वाइन कर देना है शोल्डर स्लोप के लिए, और इसमें भी आधा इंच का हमें सिलाई मार्जिन ले लेना है ऊपर की तरफ पे। तो यहाँ पर हमारी मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब कटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम ये बैक आर्म होल कर्व यानी कि बैक वाला पार्ट कट करेंगे। देखिए पहले बैक वाला आर्म होल कर्व कट करना है, उसके बाद साइड में कट कर लेंगे। इसके बाद देखिए ये जो साइड से हमारा कपड़ा बचा है ना, इसको हमें ऐसा का ऐसा ही उठा के रख देना है। इससे हम स्लीव्स को कट करेंगे। इसके बाद हमें अपनी बैक वाले पार्ट की नेकलाइन कट कर लेनी है और ये जो शोल्डर स्लोप है इसको कट कर लेना है। इसके बाद अब हमें फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करनी है, तो उसके लिए हम इसको ओपन करेंगे और अंदर वाला जो एक हिस्सा है, एक पार्ट है, उसको अलग हटा देंगे। ये बैक वाला पार्ट है। अब इस वाले को वापस से ऐसे ही मिला के हमें रखना है और मिला के रखने के बाद अब हम इसका front arm hole curve cut करेंगे और इसकी जो फ्रंट नेक लाइन है उसको भी कट कर लेंगे मार्किंग के ऊपर। तो यहाँ पर हमारा फ्रंट और बैक पार्ट की कटिंग पूरी हो चुकी है और ओपन होने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो स्लीव्स की कटिंग के लिए जो साइड से बचा हुआ कपड़ा था वो वैसा का वैसे ही मैंने ले लिया है। तो यहाँ पे देखिए ओपन साइड है और ये कपड़े की लंबाई में प्रिंट भी लंबाई में ही है, तो स्लीव की लंबाई भी ऐसे ही आनी चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कपड़े को अर्ज में इस तरह से एक बार और फोल्ड कर देंगे। कपड़ा फोल्ड कर लिया है। अब थोड़ा सा नज़दीक से मैं यहाँ पे आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पे जितना चाहिए उतना फोल्ड करेंगे और कपड़ा देखिए चार पार्ट्स में रखा हुआ है दोनों तरफ की स्लीव के लिए। अब यहाँ ऊपर की तरफ से हमें पहले स्लीव की लंबाई के लिए निशान लगा लेना है। तो देखिए जितनी भी स्लीव की लंबाई चाहिए उससे दो इंच बढ़ा के यहाँ पे हमें लेना है। जैसे फोर्टीन इंच की मुझे लंबाई चाहिए और दो इंच का सिलाई मार्जिन हमें ले लेना है। अब इन दोनों पॉइंट्स को हमें सीधा कर लेना है। अभी ये जो नीचे वाली लाइन है इसको मैं कट कर ले रही हूँ इस तरह से। अब इतना हिस्सा हमारा ये बच गया है कपड़े का, इसको हम बाद में यूज़ कर लेंगे और ये वाला हिस्से से हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए फोल्डेड वाली साइड से हमें अंदर की तरफ को स्लीव की विड्थ के लिए निशान लगाना है। तो देखिए जितनी भी हमने कुर्ती में आर्म होल की लंबाई ली थी ना, ये जो लंबाई वाली लाइन है कुर्ती की, इससे एक इंच बढ़ा के लेना है। तो ये सात इंच का मैंने लिया था आर्म होल, तो ये इसमें मैं आठ इंच पे निशान लगाऊंगी। तो यहाँ फोल्डेड वाली साइड से आठ इंच पे निशान लगा लेना है और इस पॉइंट से नीचे की तरफ को अब हमें तीन इंच पे एक निशान और लगाना है। तो ये निशान मैंने लगा लिया। अब इस पॉइंट को हमें यहाँ ये जो फोल्डेड वाली साइड है ना, यहाँ पे सीधी लाइन से एक बार ज्वाइन करेंगे।
अब इसको ज्वाइन करने के बाद हमें बिल्कुल इस लाइन का मिड पॉइंट ले लेना है। तो इंच टेप को इस तरह से रख के इसके बिल्कुल बीचों बीच में हम एक निशान लगा लेंगे। इसके बाद ये जो अभी हमने बीच में निशान लगाया, इसके और यहाँ पे जो ओपन वाली साइड पे हमारा लाइन है, इन दोनों का भी हमें मिड पॉइंट ले लेना है। तो इसमें भी हम बिल्कुल बीचों बीच पे एक निशान लगाएंगे। इसके बाद ये बीच वाला जो निशान है इसके ऊपर पे आधा इंच पे एक निशान लगाना है और यहाँ फोल्डेड वाली साइड से निशान को मिलाते हुए हल्का सा घुमाव देते हुए हमें इसमें यहाँ पे ज्वाइन कर लेना है। तो ये हमारा बैक का आर्म होल कर्व बन गया है। अब फ्रंट का आर्म होल कर्व बनाने के लिए ये जो तीसरा वाला निशान था ना, इसके नीचे की तरफ को हम आधा इंच पे निशान लगाएंगे और हल्का सा घुमाव देते हुए मिड पॉइंट से मिलाते हुए हमें यहाँ पर ये देखिए मिड पॉइंट पे मिलाया और फिर उसके बाद नीचे की तरफ से ले जाते हुए हमें यहाँ साइड पे मिला देना। तो ये हमारा फ्रंट का आर्म होल कर्व बन गया। अब यहाँ नीचे बॉटम के लिए निशान लगाना है, तो जितनी हाथ की गोलाई है आपकी उसका आधे पे निशान लगाइए। मैं साढ़े पाँच इंच पे लगा रही हूँ। अब इसको ऊपर पे हमें सीधी लाइन से इस तरह से ज्वाइन कर देना है। ज्वाइन करने के बाद साइड में हमें सिलाई मार्जिन लेना है, तो डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन मैं ले रही हूँ। डेढ़ इंच का इसलिए लिया क्योंकि जो हमारी ये कुर्ती थी ना, कुर्ती में भी हमने साइड में डेढ़ इंच का ही सिलाई मार्जिन लिया था, इसलिए हमें स्लीव में भी यहाँ पर डेढ़ इंच का ही मार्जिन लेना है। नीचे की तरफ में भी डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन लेके इसको सीधा ज्वाइन कर देंगे। अब साइड में जो थोड़ा सा कट आ गया है, इसमें आप चाहें तो कपड़ा एक्स्ट्रा लगा के इसको ज्वाइन कर सकते हैं। अब ये जो हमारा सिलाई मार्जिन वाली लाइन थी, इसको पीछे की तरफ को पलटना है। अब कटिंग करनी है, तो कटिंग भी इसमें हम बैक वाले पार्ट की पहले करेंगे। इसके बाद इसको ओपन करना है और नीचे से इस तरह से शेप आ जाएगा, आप देख सकते हैं। अब ऊपर के जो दो पार्ट्स हैं वो हमें उठा के रखने हैं, यानी कि कपड़े को फैलाते हुए इस तरह से रख देना है। और फैला के रखने के बाद अब इसका जो फ्रंट आर्म होल कर्व है उसकी हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा बैक वाले पार्ट का आर्म होल कर्व है और ये फ्रंट वाले का है। तो स्लीव की भी कटिंग यहाँ पे पूरी हो चुकी है।